आपका पहला नमबर सवाल है, किस देश में टिक टॉक चलाना जुर्म है? इसके ओप्षन है, A. इरान में, B. चीन में, C. नेपाल में, D. उत्तर कोरिया में इसका सही जवाब होगा, D. उत्तर कोरिया में दूसरा नमबर सवाल है, मनुष्य का सबसे बड़ा दुस्मन कौन सा जीव होता है? इसके ओप्षन है, A. सेर, B. साब, C. मच्छर, D. चीटी इसका सही जवाब होगा, C. मच्छर तिसरा नमबर सवाल है, दुनिया में सबसे तेज दोरने वाला इंसान कौन है? इसके ओप्षन है, A. ओप्षा, B. एल्डर, C. एकबर्ट, D. उसायन ओल्ट इसका सही जवाब होगा, D. उसायन ओल्ट चौथा नमबर सवाल है, नवाबो का सहर किस सहर को कहा जाता है? इसके ओप्षन है, A. पंजाब, B. राजस्थान, C. महाराष्ट, D. लखनव इसका सही जवाब होगा, D. लखनव को पांच नमबर सवाल है, वैपन सा प्राडी है, जो नर और मादा दोनों बन सकता है? इसके ओप्षन है, A. आक्टोपस, B. वेल, C. मेड़ा, D. तिल्चटा दोस्तों, वीडियो को लाइक करें, कानल को सब्सक्राइब करें इसका सही जवाब होगा, A. आक्टोपस चैनमबर सवाल है, सबसे ज़्यादा इंटरनेट का उप्योग कौन करता है? इसके ओप्षन है, A. बूढ़े, B. औरते, C. लड़की, D. लड़का इसका सही जवाब होगा, C. लड़कियाँ साथ नमबर सवाल है, बारा अर्मासा नामक पुस्तक किस लेखर द्वारा लिखी गई है? इसके ओप्षन है, A. बिमला सेंट, B. निर्मला वर्मा, C. मुझी क्रेंचन, D. हरिबंसराय बच्चन इसका सही जवाब होगा, D. हरिबंसराय बच्चन द्वारा आठ नमबर सवाल है, किस देश में सबसे अमीर लोग रहते हैं? इसके ओप्षन है, A. भारत में, B. लंदन में, C. स्विट्जर लेंड में, D. अमेरिका में इसका सही जवाब होगा, B. लंदन में नमबर सवाल है, एक अवरत अपने जीवन काल में, कितने बच्चों को जन्म दे सकती हैं? इसके ओप्षन है, A. बाइस बच्चे, B. चालिस बच्चे, C. बीस बच्चे, D. तीस बच्चे इसका सही जवाब होगा, B. चालिस बच्चों को जन्म दे सकती है दस नमबर सवाल है, भारत का सबसे उंचा ढलान कौन सा है? इसके ओप्षन है, A. कुंडली, B. ओयमूद, C. रोटांग, D. ताओबा दोस्तों, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्स्च्राइब करें इसका सही जवाब होगा, D. ताओबा गेरा नमबर सवाल है, दुनिया की सबसे बड़ी चटान कौन सी है? इसके ओप्षन है, A. मांट भुजी, B. मांट ब्लै, C. मांट एउरेष्ट, D. किलिम गजारो इसका सही जवाब होगा, C. मांट एउरेष्ट बारा नमबर सवाल है, किस समुद्र में मचलिया नहीं पाई जाती है? इसके ओप्षन है, A. म्रत सागर, B. आर्केटिक मांट सागर, C. प्रिशांद मांट सागर, D. हिंद मांट सागर इसका सही जवाब होगा, A. म्रत सागर में मचलिया नहीं पाई जाती है तेरा नंबर सवाल है, सांप किस रंग को देख कर पागल हो जाता है? इसके ओप्शन है, A. लाल रंग, B. पीला रंग, C. नीला रंग, D. काला रंग इसका सही जवाब होगा, C. नीला रंग चौदा नंबर सवाल है, मनुष्ट के सरीर में सबसे छोटी हड़ी कहा होती है? इसके ओप्शन है, A. नाक की हड़ी, B. कान की हड़ी, C. हाथ की हड़ी, D. पैर की हड़ी इसका सही जवाब होगा, B. कान की हड़ी सबसे छोटी हड़ी होती है पंद्रा नमबर सवाल है मनुष्य के किस अंग में एक भी हड़ी नहीं पाई जाती है इसके ओप्शन है A. कान में B. जीब में C. सर में D. हाथ में दोस्तों वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्स्क्राइब करें इसका सही जवाब होगा B. जीब में सोलर नमबर सवाल है मुर्रा किसकी एक प्रजाती है इसके ओप्शन है A. घोड़ा की B. गाई की C. भैंस की D. बकरी की इसका सही जवाब होगा B. गाई की एक प्रजाती है साब्तरा नमबर सवाल है बाबर ने अपनी आत्म कता किस पुस्तक में लिखी थी इसके ओप्शन है A. करबला B. गबन C. बाबर नामा D. पंचरत्न इसका सही जवाब होगा C. बाबर नामा में 18. नमबर सवाल है B. C. जी काटी का निर्मार प्रयोक शाला कहां इस्तित है इसके ओप्शन है A. गोवा में B. महाराष्ट में C. राजस्थान में D. चन्नाई में इसका सही जवाब होगा D. चन्नाई में स्थित है 19. नमबर सवाल है किस देश में एक भी बच्चे का जन्म नहीं होता है इसके ओप्शन है A. वेटिकन सिटी B. इंडोनेसिया C. फ्रांस D. पेरिस इसका सही जवाब होगा A. वेटिकन सिटी में 20. नमबर सवाल है किस जीव ने कभी अपनी मा को नहीं देखा है इसके ओप्शन है A. सापने B. मच्छने C. बिच्छूने D. चीटी ने C. बिच्छने कर दो कि बाले कर दो दो कि बाले कर दो कि बाले करें